Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Wipro की, क्योंकि इन्होंने 13 जनवरी यानी कि जो फ्राइडे था उस दिन मार्केट आवर क्लोज होने के बाद अपने थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट्स डिक्लेयर किए हैं। कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस है पिछले साल के मुकाबले 2.3% बढ़कर के तीन हजार तिरपन करोड़ रहा है और ओवरऑल जो नंबर्स हैं एक्सपेक्टेशन से बेटर रहे हैं। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई क्या करंट प्राइस पे आपको Wipro का Share लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम कंपनी के ओवरऑल जो थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं उसके बारे में अगर बात करें तो कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस है वो पिछले साल के मुकाबले 2.8% बढ़ा है और कंपनी ने अक्टूबर से दिसंबर वाले क्वार्टर में तीन हजार तिरपन करोड़ रुपए का प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। और एनालिस्ट की एस्टिमेट के हिसाब से इनका प्रॉफिट उनतीस सौ बावन करोड़ के आसपास रह सकता था, तो इन्होंने एनालिस्ट की एक्सपेक्टेशन को बीट किया है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के मामले में। कंपनी के अगर रेवेन्यू की बात की जाए तो तेईस हजार दो सौ उनतीस करोड़ रहा है थर्ड क्वार्टर में, जो कि पिछले साल के मुकाबले 14.35% बढ़ा है। और यहाँ पे एनालिस्ट ने एक्सपेक्ट किया था तेईस हजार चार सौ छत्तीस करोड़, हालांकि ET Now का जैसे एक सर्वे था उनके हिसाब से तेईस हजार एक सौ अस्सी करोड़ का प्रॉफिट था। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि जो इनका रेवेन्यू है वो इन लाइन विद एक्सपेक्टेशन रहा है। तो यानी कि कुछ एनालिस्ट की एक्सपेक्टेशन से थोड़ा सा कम रहा है, कुछ से ज्यादा रहा है, तो ओवरऑल इन लाइन मान सकते हैं। कंपनी का जो मार्जिन है अक्टूबर से दिसंबर क्वार्टर का वो 16.3% रहा है, पिछले क्वार्टर के मुकाबले ही 1.2% बढ़ा है। हालांकि पिछले साल के मुकाबले इनके मार्जिन में थोड़ी कमी आई है, पिछले साल इनके सेम क्वार्टर में 17.5% के मार्जिन थे। तो जो मार्जिन में पिछले क्वार्टर के मुकाबले इंप्रूवमेंट हुई है उसका मेन रीजन है कंपनी के बेटर प्राइस रियलाइजेशन और कंपनी ने जो ऑटोमेशन लेड जो प्रोडक्टिविटी की है उससे ऑपरेशनल इंप्रूवमेंट हुई है, इसकी वजह से इनके मार्जिन में वृद्धि देखी गई है। इन सब के अलावा कंपनी ने एक रुपए का डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है जिसकी कि रिकॉर्ड डेट 25 जनवरी 2023 है, यानी कि 23 जनवरी तक अगर आप Wipro का Share ले लेंगे तो आपको इस डिविडेंड का फायदा मिल जाएगा। हालांकि ये डिविडेंड दो परसेंट से कम है, तो ओवरऑल जो एफ एन ओ कॉन्ट्रैक्ट है उसमें कोई भी इसका इंपैक्ट नहीं होगा। और इसकी जो पेमेंट डेट है वो 10 फरवरी 2023 है, यानी कि 10 फरवरी या इससे पहले आपको डिविडेंड एक्चुअल में पे भी कर दिया जाएगा। इसके अलावा अगर रेवेन्यू ग्रोथ के फोरकास्ट यानी कि आउटलुक की बात करें तो कंपनी ने बोला है कि मार्च 2023 में जब ईयर एंड होगा तो इनका जो कांस्टेंट करेंसी टर्म्स में 11.5% से लेकर के 12% की रेवेन्यू ग्रोथ दिख सकती है।
तो ओवरऑल अगर हम बात करें कि भाई रिजल्ट कैसे रहे हैं, तो मैं कहूँगा कि रिजल्ट उम्मीद से बेहतर रहे हैं। तो कंपनी ने बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं किया और खास करके तब जबकि इनका शेयर पिछले एक साल में लगभग 38 परसेंट के आसपास गिर चुका है। पिछले साल जनवरी में ये 650 रुपए के आसपास ट्रेड करता था और आज की डेट में 400 रुपए से भी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो उस मामले में रिजल्ट अच्छे हैं, तो आइडियली इनका शेयर आने वाले टाइम में पॉजिटिवली रिएक्ट करना चाहिए। इसके अलावा अगर कुछ अन्य अपडेट्स की बात की जाए तो कंपनी का जो सेक्टर मिक्स है, सबसे ज्यादा इनका जो रेवेन्यू है वो banking, financial services and insurance यानी कि बीएफएसआई जो सेक्टर है वहां से आता है 34.9%, उसके बाद कंज्यूमर 18.9%, उसके बाद हेल्थ 12% और फिर अन्य जो सेक्टर है वहां से इनका रेवेन्यू आता है। कंपनी का अट्रीशन देखें तो पिछले क्वार्टर में 23% था, वहां से बेटर हुआ है, अब ये 21.2% है। हालांकि पिछले साल सेम क्वार्टर में 10% था तो वहां से काफी हाई है, लेकिन फिर भी ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट देखी गई है एट्रीशन में। कंपनी का जो अब टोटल हेड काउंट है वो दो लाख अट्ठावन हजार सात सौ चवालीस है। हालांकि थर्ड क्वार्टर में कंपनी ने 435 जो हेड काउंट है उसको लूज किया है, यानी कि इनका हेड काउंट टीसीएस की तरह कम हुआ है। जहां पे Infosys के हेड काउंट में वृद्धि देखी गई थी, वहीं पे Wipro और टीसीएस के हेड काउंट में थोड़ी कमी आई है, जो कि एक नेगेटिव बात कही जा सकती है क्योंकि ओवरऑल इनके ग्रोथ को दिखाता है कि भाई ग्रोथ में इतनी अच्छी प्रोग्रेस नहीं है, तभी इनका हेड काउंट कम हो रहा है। और अब अगर बात की जाए कि भाई क्या करंट प्राइस पे हमें Wipro का शेयर लेना चाहिए और मंडे को जब मार्केट खुलेगी तो Wipro का शेयर कैसे रिएक्ट कर सकता है, तो सबसे पहले अगर हम इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में इन्होंने 55% की अच्छी खासी रिटर्न दी है और वो तब है जबकि पिछले एक साल में इनका शेयर 39% से ज्यादा गिरा है। ये one of the worst performing IT stocks रहा है पिछले एक साल में। और अगर हम पिछले एक महीने में भी देखें तो एक परसेंट के आसपास नीचे गिरा है। हालांकि पिछले एक वीक में इसमें थोड़ा मोमेंटम देखा गया है और ये थ्री परसेंट से बढ़ा है रिजल्ट आने से पहले। तो कल कैसा रिएक्ट कर सकता है जब मार्केट खुलेगी? तो रिजल्ट्स हालांकि एक्सपेक्टेशन से बेटर हैं, लेकिन अगर हम एडीआर देखें यानी कि जो यूएस में इनका एडीआर लिस्टेड है वो इनिशियली 1.03% से गिरा था मार्केट में, और जब रिजल्ट का शुरू में रिएक्शन आया तो उसमें काफी अच्छी गिरावट देखी गई थी। हालांकि उसके बाद वो संभल के ओवरऑल 1.03% से डाउन था, आ, लेकिन जो मार्केट आवर्स हैं उसके बाद इसमें 0.84% की वृद्धि देखी गई है। तो ओवरऑल कोई खास रिएक्ट नहीं किया, थोड़ा सा नेगेटिव रिएक्ट किया, और मे बी वो इसलिए हो सकता है क्योंकि ऑलरेडी इस वीक में ये यानी कि लास्ट वीक में 3.12% भाग चुका है, तो प्रोबेबली थोड़ी सी करेक्शन है, बट रिजल्ट कोई खराब नहीं कहे जा सकते।
और अगर हम टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस को देखें तो चार सौ अट्ठारह रुपए का इनका एवरेज प्राइस है, 560 का हायर साइड पे, लोअर साइड पे 340। तो जो अभी लेटेस्ट क्लोजिंग है तीन सौ चौरानवे रुपए के आसपास, उसके हिसाब से तो एवरेज टारगेट प्राइस से थोड़ा नीचे ही अवेलेबल है, तो वैल्यूएशन अट्रैक्टिव लगता है। एक लार्ज कैप कंपनी है, 2,16,000 करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी पीबी रेशियो आप देखेंगे तो इनके कॉम्पिटिटर के मुकाबले में सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव लगती है, तो उस हिसाब से वैल्यूएशन बहुत ही अच्छा है। रिटर्न ऑन इक्विटी 19% की है और प्रॉफिटेबल कंपनी है। पिछले फाइनेंशियल ईयर का जो इनका प्रॉफिट है वो 12,000 करोड़ से ज्यादा था। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि वैल्यूएशन वाइज ये शेयर अट्रैक्टिव है और आपको लेना चाहिए या नहीं। तो मुझे लगता है कि इस टाइम पे सभी जो बड़ी आईटी कंपनीज के शेयर हैं बहुत ही अच्छी वैल्यूएशन पे अवेलेबल हैं। हो सकता है कि अगले 3 से 6 महीने और इवन ये साल ये थोड़ा सा आपको ज्यादा ग्रोथ ना दिखाएं, लेकिन लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से मुझे लगता है कि बेस्ट टाइम है कि करंट प्राइस पे या किसी भी गिरावट में आपको आईटी के जो अच्छे बड़े शेयर्स हैं वो लेने चाहिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ही अच्छा फायदा दे सकते हैं। ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से। हालांकि शॉर्ट टू मीडियम टर्म, क्योंकि रिसेशन का खतरा अभी भी यूएस में बना हुआ है, थोड़ी बहुत अनसर्टेनिटीज हैं, तो थोड़ा बहुत नेगेटिव रिएक्शन दे सकता है, लेकिन वो भी एक अच्छा मौका होगा इनके शेयर को ग्रैब करने का। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज हैं वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च के बेसिस पे ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.